मेंस्ट्रीम मीडिया में जब भी डिबेट होती है तो उनमें बीचेपी की नेता मौझूद होते हैं डिबेट के जरिये जनता के मुद्दे सामने रख हल निकाला जा सकता है पर आज के मीडिया में ना तो मुद्दाम जनता से तालुक रखता है और ना ही एंकर बीज़िपी नेताओं से सवाल करते हैं और जब विपक्ष जवाब देने लगता है तो एंकर उन्हें बीच में ट भड़कते दिखाई दिए हूँ न्यूज 18 पर चाइना के मुद्धे पर डिबेट हुई इस डिबेट में एकर ने कॉंग्रसी नेता से सवाल किये जब कॉंग्रसी नेता लोग शर्मा जवाब देने लगे तब अमीश देवकरने बीच में उने टोक दिया इस पर आलोग कुस आप कॉंग्रस के प्रवक्ता को बोलने दीजी आप बिल्कुल बीच में बोलते रहेंगे क्योंकि आपको भाजपा की सरकार को बचाना है आप शुरूआत यहां से करवाना चाहते हैं मैं साब-साफ पूछा हूँ कि आप ये बता दीजे बारत की सरकार चाना से रड़ती ह निउस 18 पर सुषान्त केस में सीबिय जाँच को लेकर डिबेट कुई इस डिबेट में अमीश ने अभिनेतरी कुनिका सदानम से सीबिय जाँच पर सवाल किये कुनिका ने कुछ अन्य घटनाओं का जिकर कर अमीश से उन पर डिबेट ना करने को लेकर टोका जैस पर अमीश परिशान दिखाई थी सुप्रीम कोट ने उस जन भावना का सम्मान भी करा एक तरह से और इंसाफ भी करा है और आप कहने है कि मीडिया ट्राइल नहीं होना चाहिए अगर इहां पर मीडिया ट्राइल नहीं होता लगाता डिवेट नहीं होती सत्ते ही नहीं सामने आता क्योंकि आपको इसमें ट्राइल नहीं मिलेगी इसलिए आप लोग नहीं बात नहीं उठाई तो इस दिन आप लोगों ने जिस दिन हुआ था उस दिन आप लोग वो गिरिफ्तारी हुए हो भी अभी पता नहीं मैडम इस मामले को चोगण दिन हो चुके न्यूज 18 पर चाइना के मुद्धे पर डिबेट हुई एस डिबेट में अमीश ने कॉंग्रेस की नीतियों पर सवाल खड़े किया और कुछ ऐसे शबदों का इस्तमाल किया जिसे लेकर कॉंग्रेसी नेता ने अमीश को टूक और माफी मांगने पर सूर दिया आप भारत आप भारत को उपर क्यों नहीं रखते आपको क्यों लगता है कि भारत हारी रहा है ऐसी आपकी मंचा क्यों है मंचा इंदसिंस कि आपके आप उस बात पर क्यों स्ट्रेस कर रहे हैं बार बार कि भारत हार रहा है एक तो अपने शब्दों का बहुत सोच समझ कर जो प्रयोग करिएगा। हमारी मन्षा भारत को हारनी की कभी नहीं है। राष्ट्रेत नितस्वे हैं एक डित्व होटको जुद्फेलिद के लिए यहां पर बाटने की लाइद्फ्यूया। वेन्षरू.. आप मुझे बोलने दीजे अब आप, आप मुझे ये बताने वाले कोई नहीं होते कि हमारी मंचा क्या है, इस सवाल पूछा आप से, मैंने बिल्कुल ने बताया आपकी मंचा क्या है, बोलना पड़ेगा न फिर, एक मिनट, आप इस बात कर जवाब दीजे कि फॉरेंड मिनि को करा आप कस कऊ स्वीकार करेकिए निवेधन को सवीकार करें, ना आज के बाद मत बोलिएगा पिठ्थू होंगे आप और आपके साथ क्यों गे काई पिठ्थू अमीज डेवगन को पिठ्थू बोलने की जुरत्पत का नाराग निलायक चुपना हो जन्त मैं आप से पत्रकारिता का भाशन नहीं चाहिए ने आपके पिठ्थू से पत्रकारिता का भाशन चाहिए मैडम मेरा निवेजन शुकार करिए मैं अगर यहाँ पर आपके साथ परस्नल डिबेट के अंदर नहीं हूँ न्यूज 18 पर उमर खालिद के गिरफतारी के मुद्दे पर डिबेट हुई और आप मुझे बताईए शरजील उस्मानी जो अभी बेल पर भार आया है जिस तरह के शब्दों का इस्तमाल कर रहा है कि मैं दुबारा आप मस्जिद बनवाऊंगा और उस सोच को भी कवर फायर देने का प्रयास होता है हर शाख पे उल्लू बैठा है अन्जाम गुलिस्ता क्या होगा देश की किसी को नहीं पढ़िये देश कहां जा रहा है इसकी किसी को नहीं पढ़िये जीडीपी कहां चलीगी किसी को फिकर नहीं आप economic expert हो गए हैं आप GDP की बात कर रहे हैं ना तो इसकी भी बात कर रहे हैं जो देश को देश में साजिश कर रहे हैं उसकी बात करी न शोशल मीडिया में कवर फोटो में लिखा कि बाबरी को दोबारा बनाएंगे इकिस सरकार से सवाथ बोलिए चुप होकर तो सुनिये चु का भांडा फोड़ा है और ये कहा है कि मंदिर तोड़कर मस्जिद नहीं बनी अमीश अक्सा डिबेट में हिंदू-Muslim करते या फिर बक्ष को टार्गेट करते दिखाई देते हैं अगर मीश चीडीपी बिरोजकारी जैसे मुद्दे पर डिबेट कर सरकार से सवाल करते तो शायद जनता का फुरोज सा मीडिया पर और जादा बढ़ जाता.